हेलो फ्रेंड से एक पर फिट से स्वागत आपका लोगाट एकेडमी चैनल पर तो दोस्तों आज की जो न्यूज है वो न्यूज है जेई मेंस और नीट की परिक्षाएं देने वाले छात्र छात्रों के लिए तो उनके लिए एक राहत बड़ी खबर ये है कि आप जो जेई मेंस और नीट की परिक्षाएं पहले मई में होनी थी आप वो दोस्तों पोस्पॉन हो गई है यानि कि जेई मेंस और जो नीट मेडिकल परिक्षा जो होती है उसकी जो परिक्षाएं होंगी दोस्तों आप में ठीक है तो मानव संसादन मंत्री हमारे रमेश पोखरिया निशंक जी ने ये गोशना करी है ये न्यूज बताई है तो क्या है पूरी न्यूज आज देख लेते हैं दोस्तों कहा गया है कि इंजिनियर वो मेडिकल में परिवेश की त्यारी कर रहे हैं चातों के लिए मेंश 18-23 जुलाइं तक जबकि नेच 26 जुलाई को होगी तो ऐसा कहा गया है कि जो जेए मेंश है तो जे ए और येए ची जो परिख्शा है वो होगी दोस्तों 18-23 जुलाई के बीच और जो आपके नेट है यानि कि जो मेडिकल परिख्ष पberिख्शा होती है नेट ही वो हो दोस्तो आब आपको चबविस जुलाई को, ऐसा कहा गया है, आगे कहा गया है कि CBSC की दस्वी वो बारवी की बची परिक्षाओं की तारीखों का ऐलान सुक्रोवार को हो सकता है, तो दोस्तों, CBSC Boards की जितने भी दस्वी के पेपर बचे हों अभी और बारवी के पेपर बच दी जाएंगी डेट आ जाएंगी तो मैं वीडियो के मात्यम से आपको बता दूँगा उसके लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा साधी बैल आइकोन को भी प्रेस करना होगा दोस्तों बागी मैं एक बात आपको यह बता दूगी जो दसवी की परिक्षाओ हैं CBSC Board की जो भी परिक्षाओं बज गई थी वो परिक्षाओं नहीं होंगी लेकिन केवल दिल्ली में जहां पे दंगा शेत्र अलाका जो था अभी कुछ दिनों पहले जहां पे दंगा हो चुगा दंगी की बज़ा से महां पर परिक्षाओं नहीं उपाई थी केवल वहीं परिक्षाओं होंगी दसवी की बात मैं कर रहा हूं कि कि महां पर दसवी की परिक्षाओं होंगी बाकी कहीं भी जगा दसवी की परिक्षाओं नहीं होंगी जो भी बचे होए थे पेपर वो नहीं होंगे ऐसा कहे दिया गया है पहले ही तो आगे न्यूज पढ़ देते हैं मानव संसादन मंतरी रमेज पोकरिया निसंक ने मंगलवार को कहा जई एडवांस अब अगस्त महोंगी जिसकी तारिकों की गोशना बाद में की जाएगी लोगडाउन के चलते नैशनल टेस्टिक एजनसी यानिकि एंटिये ने इन परिक्षाओं को मई अंतर तक के लिए टाल दिया था जेई मेंस अप्रेल में और नीट मैं में पहले प्रस्तावी थे एंटिये के मताबिक इस साल जेई मेंस में 9 लाग जबकि नीट के लिए 15 लाग चात्रों ने रिष्टन कराया है निसंक ने कहा कि दस्वी वा बारवी की बागी रह गई परिक्षाओं की तारिक एक दो दिन में गोशित कर दी जाएंगी सबसे पहले बारवी की परिक्षाओं कराएं जाएंगी इसके बाद दिल्ली के कुछ शेत्रों में दंगों के चलते अधूरी रह गई दस्वी की परिक्षाओं कराएंगी इस सेत्र के अलावा दस्वी की कोई परिक्षाओं नहीं होगी जैसे कि मैंने आपको बता दिया कि दस्वी की परिक्षाओं और कहीं नहीं होगी केवल दिल्ली के इस दंगे प्रभावी शेत्र में ही दश्वीं की परिक्षाई होंगे चात्रों को तयारी के लिए 10 दिन का समझ दिया जाएगा इनके आपको 10 दिन पहले बता दिया जाएगा यानि कि 10 दिन पहले आपको डेट दे दी जाएगे होते हैं तो अगस्त में بھی आपका रिजल्ट आ जाए ठीक है जो भी बोल्ड परिक्षाइदे रहे हैं सीुब्सी बोल्ड का जो भी है तो अगस्त में आपके रिजल्ट आने की संभावना है और जुलाएं में आपकी सारी परिक्षाइं हो जाएंगी भी कहा गया कि बारवी की परिक्षाएं की जो डेट हैं या दसवी की परिक्षाएं की जो डेट हैं वो सुक्रवार तक गोशित हो जाएंगी दोस्तो तो तैसी डेट हाती है मैं आपको बता दूंगा वीडियो के माधियम से तो दोस्तो उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्र करना होगा सांधी बैल आइकन को भी प्रेस करना ना बूलेगा दोस्तों धन्यवाद